जय श्री राम मित्रों, डिक्टेशन स्टार्ट। कानूनी औचित्य और उच्च न्यायालय के दृष्टिकोण को प्रश्नगत करते हुए अपीलार्थी की ओर से हाजिर होने वाले विद्वान ज्येष्ठ counsel Shri K T S Tulsi ने यह निवेदन किया है कि माननीय उच्च न्यायालय ने दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ एक का अवलंब लेकर गंभीर गलती की है तथा दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ दो में अंतर्निहित नियमों की पूर्णतया उपेक्षा की है। विराम। श्री तुलसी के अनुसार किसी मजिस्ट्रेट और सेशन विचारण के समक्ष विचारण के बीच विभेद है और दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ दो के पास मजिस्ट्रियल विचारण को लागू करने की अनन्य अधिकारिता है और इसलिए कौमा परिवादी यदि उसे न्यायालय द्वारा अनुज्ञात किया जाता है तो वह प्रत्यक्ष रूप से न्यायालय को संबोधित कर सकता है। विराम। Para change. Shri Vikas Singh comma विद्वान ज्येष्ठ काउंसिल ने यह तर्क दिया कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ एक मामलों के सभी प्रवर्गों पर लागू होती है और इसलिए परिवादी लोक अभियोजक के निर्देशों के अधीन न्यायालय की सहायता करने का हकदार है। विराम। इसके अलावा कॉमा श्री सिंह ने यह निवेदन किया कि उसके पास न्यायालय से अनुज्ञा लेकर लिखित तर्क फाइल करने के लिए केवल एक दूसरी स्वतंत्रता है। विराम। श्री सिंह ने पुरजोर यह भी तर्क दिया कि अपीलार्थी ने दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ दो के अधीन मामले को संचालित करने की कभी कोई ईप्सा नहीं की थी, जैसा कि परिकल्पित है कॉमा इस बारे में कोई आवेदन फाइल नहीं किया गया था, इसलिए कॉमा उच्च न्यायालय के आदेश के साथ फाइल करने में कोई दोष नहीं हो सकता। विराम। यह भी निवेदन किया गया जैसा कि तथ्यों से प्रकट होता है कि विद्वान मजिस्ट्रेट ने मौखिक निवेदन के आधार पर प्रार्थना को मंजूरी दी जो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ एक के अधीन प्रकट है और ऐसी स्थिति में दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ दो के फायदे लेने के लिए उसे कोई शिथिलता नहीं दी जानी चाहिए। विराम। Para change. लोक अभियोजकों द्वारा हाजिरी किसी मामले का भार साधक लोक अभियोजक या सहायक लोक अभियोजक किसी न्यायालय में कॉमा जिसमें वह मामला जांच कॉमा विचारण या अपील के अधीन है कॉमा किसी लिखित प्राधिकार के बिना हाजिर हो सकता है और अभिवचन कर सकता है। विराम। Para change. किसी ऐसे मामले में यदि कोई प्राइवेट व्यक्ति किसी न्यायालय में किसी व्यक्ति को अभियोजित करने के लिए किसी अभिवक्ता को अनुदेश देता है तो मामले का भार साधक लोक अभियोजक या सहायक लोक अभियोजक अभियोजन का संचालन करेगा और ऐसे अनुदिष्ट अधिवक्ता उसमें लोक अभियोजक या सहायक लोक अभियोजक के निर्देश के अधीन कार्य करेगा और न्यायालय की अनुज्ञा से उस मामले में साक्ष्य की समाप्ति पर लिखित रूप से तर्क पेश कर सकेगा। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।